Good morning student, welcome to my channel. बेटा आज हम करेंगे Class 8th की साइंस की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 10, जो कि डेट फोर्थ नवंबर की है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम मेटल्स के बारे में पढ़ेंगे। चलिए, आपने देखा होगा आपके आसपास जो चीज़ें होती हैं, कुछ सॉलिड होती है, कुछ शाइनी होती हैं, उनको हम क्या कहते हैं, मेटल्स कहते हैं। ठीक है, we will divide them into two different group based on their appearance और हार्डनेस। उसके ऊपर हमने दो ग्रुप बांटने हैं उसके, मेटल एंड नॉन मेटल। चलिए सबसे पहले हम प्रॉपर्टी पढ़ते हैं मेटल की। चलिए यहाँ पहले ये देख लेते हैं अपीयरेंस और हार्डनेस देख लेते हैं। जो आयरन होता है बेटा, आयरन आपका कैसा होता है, आप खुद सोच के बताइए। आयरन अपीयरेंस में कैसा होता है, शाइनी होता है या फिर डल होता है, कैसा होता है वो? वो शाइनी होता है। ठीक है, तो मैं ऐसे लिख देती हूँ, शाइनी होता है। और हार्डनेस में बताइए वो हार्ड होता है ना, हाँ ठीक है, वेरी हार्ड होता है, वेरी हार्ड लिख दिया मैंने। कोल जो होता है वो डल होता है, काला होता है ना, वो शाइन नहीं करता। और वो हार्ड होता है नहीं, not, not very hard. Sulphur जो है आपका, सल्फर देखिए बेटा क्या होता है, सल्फर भी डल होता है, ठीक है, और हार्ड होता है वो, not, not hard. Aluminium, aluminium shine करता है, ठीक है, और हार्ड होता है, वेरी हार्ड होता है, ठीक है। कॉपर जो है वो भी शाइन करता है और वो भी हार्ड होता है। तो ये हो गया आपका। चलिए physical property of metals, metals की कुछ प्रॉपर्टी है। फिजिकल प्रॉपर्टी मतलब आप उनको देख के आप बता सकते हो कि क्या प्रॉपर्टी है। सबसे पहले हार्डनेस, मोस्ट मेटल जो होते हैं वो हार्ड इन नेचर, हार्ड होते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केस भी हैं, मतलब कुछ मेटल ऐसी भी हैं जो हार्ड नहीं होती है। कौन कौन सी? सोडियम और पोटेशियम, वो बहुत ही सॉफ्ट होती है और नाइफ से, चाकू से कट सकती हैं, ठीक है। सेकेंड है आपका पॉइंट डक्टिलिटी। डक्टिलिटी क्या होता है? The property of metal by which they can be drawn into thin wire, यानी उनको पीट कर उनको हम तार में चेंज कर सकते हैं। देखिए जैसे कॉपर मेटल को कॉपर वायर में चेंज कर दिया है, for example copper, gold, silver, iron. Third है सॉलिड। मोस्ट जो मेटल्स होते हैं वो सॉलिड होते हैं, लेकिन जो मरकरी है वो रूम टेम्परेचर पे वो सॉलिड नहीं होता है, ठीक है। Mercury is found in the liquid state, liquid state में मिलता है। जो थर्मामीटर होता है ना, जिसे आप फीवर नापते हैं, उसमें थर्मामीटर में उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। अब है मेलेबिलिटी। मेलेबिलिटी क्या होता है, इसके लिए समझ लेते हैं आपको, ठीक है। तो इसके लिए एक एक्सपेरिमेंट किया है, आयरन नेल लिया है, एल्यूमिनियम लिया है, वायर लिया है, कॉपर वायर लिया है, coal, pencil lead, carbon lead, hammer, इतनी सारी चीज़ें ली है। तो इसमें हमें क्या करना होता है मेबिलिटी के लिए, मेलेबिलिटी के लिए, कलेक्ट द अबव मटेरियल, फिर beat this material one by one by a hammer, hammer से इनको काट बीट करना है, फिर आपको बताना है कि क्या होगा।
चलिए आयरन नेल अगर हम लेंगे तो वो पीस में ब्रेक होगा या हैमर या फ्लैट हो जाएगा, तो भाई ये तो फ्लैट हो जाएगा। कोल जो है वो तो टूट जाएगा, पीसेस में हो जाएगा। एल्यूमिनियम वायर, एल्यूमिनियम वायर भी फ्लैट हो जाएगा, कॉपर वायर भी फ्लैट हो जाएगा, कार्बन रॉड टूट जाएगी, पीसेस में हो जाएगी, और पेंसिल लेड भी पीसेस में हो जाएगी, ठीक है। तो इससे क्या आगे पढ़ते हैं, मोस्ट मेटल गेट फ्लैटेंड, बहुत सारी देखा आपने यहाँ फ्लैट हो गई, और बीइंग हैमर्ड विदाउट ब्रेकिंग, बिना टूटे ही वो फ्लैट बन गई, शीट की तरह बन गई। This property of metal is known as malleability, ठीक है। Non metal get broken into pieces on being hammered, non metal are brittle in nature, क्योंकि वो टूट जाती हैं, ठीक है। Therefore we can say that metal are hard, shiny, ductile और मेलेबल। सम एग्जाम्पल दिए हुए मेटल के, आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम, कैल्शियम, ये सब दिया हुआ है। सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन, फास्फोरस और some example of non metal, ये नॉन मेटल के आपके एग्जाम्पल हैं। चलिए क्वेश्चंस करते हैं। Name any two metals that can be easily cut with a knife. तो ये फर्स्ट का आंसर आप लिखेंगे सोडियम एंड पोटेशियम, फर्स्ट का आंसर आपका, ठीक है। सेकंड क्या पूछा है, name a metal which is found in liquid state. Liquid state पे क्या मिलता है भाई, मरकरी, ठीक है। तो ये आपका सेकंड का आंसर हो जाएगा, ठीक है। Third, what is ductility, which metal would you prefer to make wire. Ductility क्या होती है, शीट में चेंज करना थिन वायर्स में। The property of metal by which they can be drawn into thin wire, ठीक है। ये आपके थर्ड का आंसर हो गया। एग्जाम्पल में आप क्या लिख सकते हैं, कॉपर वायर, ठीक है। चलिए fourth, name two metals that are malleable in nature. तो आप कोई सी भी लिख दीजिए, दो आयरन लिख सकते हैं, कॉपर लिख सकते हैं, एल्यूमिनियम लिख सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ से, ठीक है, ये आपका सॉरी फोर्थ का आंसर है, ये दो लिख दीजिएगा कोई सा भी। Fifth, write one use of aluminium metal. बेटा एल्यूमिनियम मेटल का यूटेंसिल्स, बर्तन बनते हैं, ठीक है, यूटेंसिल्स बनते हैं। और, और आपने देखा हुआ है एल्यूमिनियम फॉइल, फॉइल पेपर जो होता है आपका वो भी बनता है, ठीक है, एल्यूमिनियम फॉइल पेपर यहाँ देखिए लिखा हुआ है, यहाँ से देख सकते हैं, एल्यूमिनियम रोल भी लिख सकते हैं आप इसको, ठीक है। ये इसका यूज़ हो गया। तो यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ आई हो। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.